नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के एक ऐसे धारा के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे जिससे आवेदक को हुए हर्जाना की क्षति पूर्ति मिल सके। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप पर अवश्य शेयर करें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए हम लोग जानेंगे वह कौन सी धारा है। सत्यमेव जयते राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा उन्नीस आठ बी। आरटीआई आवेदक को लोक सूचना पदाधिकारी पीआईओ द्वारा सूचना देने में हुई देरी के कारण हुई हर्जाने की मांग कर सकता है। यदि लोक सूचना पदाधिकारी ससमय सूचना नहीं देता है तो आवेदक को सूचना मांगने में हुए खर्च, प्रथम अपील में हुए खर्च, द्वितीय अपील में हुए खर्च, आर्थिक क्षति, यात्रा खर्च, यात्रा ठहराव खर्च, भोजन आदि में हुए खर्च के लिए आयोग में अपने हुई आर्थिक व मानसिक क्षति के लिए हुए नुकसान के लिए हर्जाने की मांग कर सकता है। इसके बारे में आप लोग अवश्य जानकारी रखें। अतः आरटीआई आवेदक को इसकी जानकारी रखकर आयोग के समक्ष अपने हर्जाने की मांग अवश्य करनी चाहिए। धारा उन्नीस आठ बी का प्रयोग कर अपने हर्जाने की मांग करें। नोट: हर भारतीय को आरटीआई का ज्ञान अवश्य रखना चाहिए। दूसरा, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने में आरटीआई आम जनता का हथियार है। तीसरा, इसका प्रयोग कर बहुत हद तक भ्रष्टाचार को कम किया जा सकता है। इसका प्रयोग अवश्य करें। जय हिंद।